Hello दोस्तों, एक नंबर चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं बताऊंगा कि आप Lenovo K three note में jio four G SIM लगा के, jio four G जो भी reliance का सिम है उसको लगा के आप कॉल कैसे कर पाएंगे। बहुत लोगों को इशू है कि कॉल नहीं हो रही है, या फिर आ, जो jio ज्वाइन ऐप डाउनलोड करने के बाद भी ऊपर ऑफलाइन लिख के आ रहा है, वो भी मैं अभी आगे दिखाता हूँ, तो आपका वो इशू रिजॉल्व हो जाएगा इस वीडियो से। तो सबसे पहले आपको एक ज़रूरत पड़ेगी reliance jio ज्वाइन ऐप, जो अभी jio four G voice के नाम से हो चुका है, jio four G voice. तो आप देख सकते हैं ऊपर फोर जी लिखा हुआ आ रहा है और डेटा कनेक्शन भी ऑन है, तो डेटा चल जाएगा। लेकिन अगर आप किसी को कॉल करते हैं तो कॉल नहीं लगती है, कॉल तुरंत डिस्कनेक्ट हो जाता है, क्योंकि ये इसमें वोल्टी सपोर्ट नहीं है। तो वोल्टी बनाने के लिए आ, इसको आ, वो ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, शायद आपको पता होगा। लेकिन ऐप डाउनलोड करने के बाद भी कुछ इशू आ रहा है, तो मैं बताता हूँ आपको आगे। देखिए मैं कॉल कर रहा हूँ, तो उसे कॉल करने के बाद do you want to proceed with call with Jio, तो मैं jio से कॉल कर रहा हूँ, तो ये कॉल तुरंत डिस्कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें वोल्टी सपोर्ट नहीं है और जो jio फोर जी वर्क करता है वोल्टी पे वर्क करता है, नहीं लगेगा। मैं पहले भी ट्राई कर चुका हूँ, तो डिस्कनेक्ट हो गया। तो दोस्तों इसको अगर आपको रिजॉल्व करना है तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से jio four G voice download करना पड़ेगा। यहाँ पे jio फोर जी वॉइस आप सर्च कर सकते हैं, jio फोर जी वॉइस, और इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए अपने फ़ोन में। हाँ, ये सिर्फ Lenovo K three note के लिए नहीं, बाकी अगर जो भी फ़ोन है जिसमें वोल्टी नहीं दिया है ऑलरेडी, तो उसमें भी आप ट्राई कर सकते हैं। यानी कि Lenovo K three note, I think Redmi Note three में ऐसा दिया हुआ है, तो आप Redmi Note three में वोल्टी ऑन करके आप डायरेक्ट कॉल कॉल कर सकते हैं, उसमें वोल्टी की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे थर्ड पार्टी के भी वोल्टी ऐप आते हैं, जैसे यहाँ पे नीचे देख सकते हैं स्मार्ट वोल्टी, तो आपको थर्ड पार्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप Jio four G voice install कर सकते हैं अपने फ़ोन में। और इंस्टॉल करने के बाद करता हूँ, अब मुझे वाईफाई अपना बंद करना पड़ेगा, क्योंकि आपको दिखाना है कि कॉल कैसे लगेगा। वाईफाई रहेगा तो शायद वोल्टी ऑन नहीं रहेगा, वोल्टी में कनेक्ट नहीं हो सकता, तो मैं अपना वाईफाई बंद कर देता हूँ। तो फोर जी वॉइस ऐप को फिर से उसको ओपन किया है। ओपन करने के बाद हाँ तो दोस्तों अगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ परमिशंस आपको देने पड़ेंगे इस ऐप को, तभी ये ऐप काम करेगा आपके फ़ोन पे। तो यहाँ से मैं नेक्स्ट करता हूँ, फिर अलाउ, फिर से अलाउ, फिर से अलाउ, जो भी आप आएगा आपको अलाउ करना है। डिनाई आप कर दिया तो आपका कुछ नहीं चलने वाला है, समझ जाइए, अलाउ तो करना ही पड़ेगा। पूछते क्यों भाई, जब हमसे ओके करवाना रहता है तो डायरेक्ट ओके कर देते। सो फिर रजिस्टर हो रहा है, आप Registering with Jio SIM in this device, this process may take some time. ले ले भाई टाइम, इतना टाइम तो ले लिया तूने, अभी कितना टाइम लेगा। और आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे कि Jio four G voice connecting लिख रहा है। काफ़ी अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा हो, Jio four G voice connect नहीं हो रहा हो, यहाँ पे ऑफलाइन शो कर रहा हो, तो उसका भी मैं बताता हूँ क्या तरीका है उसको ऑन करने का। मैं बहुत परेशान हो गया था, काफ़ी मशक्क़त के बाद मैंने उसका सलूशन निकाला। और से और यहाँ से आप स्टार्ट now, जो भी आपका पहले का जो कॉलिंग का जो ऐप था, यानी जो डिफ़ॉल्ट है, और यहाँ पे आपको change S M S app yes करना पड़ेगा भाई ऑब्वियसली, और इसको वाइट लिस्ट में करिए। एक्चुअली ये बैटरी बहुत खाता है, बैटरी आपका इतना ड्रेन होगा ना इस ऐप को यूज करने के बाद, आप फ़ोन दिन भर चार्ज ही करना पड़ेगा आपको। और यहाँ पे इग्नोर बैटरी ऑप्टिमाइजेशंस, देखिए अभी मैं बोल ही रहा था ना, ये लोग क्या बोल रहे हैं कि बैटरी ऑप्टिमाइजेशन को इग्नोर मारो, मतलब फोर जी है तो उसके लिए बैटरी खर्च तो होगा ही, थ्री जी में जब इतना चूसता था तो। यहाँ पे आप ऊपर आप देखेंगे, अगर मैं स्लाइड करता हूँ तो यहाँ पे Jio four G voice online दिख रहा है। दोस्तों अगर किसी भी टाइम अगर आपका ऑफलाइन हो जाता है तो आपको क्या करना है कि आप यहाँ पे अगर डुअल सिम यूज करते हो तो सबसे पहली बात, इसमें तो दोनों में आप किसी में भी लगाओ, सिम वन में लगाओ या सिम टू में लगाओ, किसी भी स्लॉट में लगाओ, आपका jio फोर जी आएगा ही। और यहाँ से आप डेटा कनेक्शन को चेंज कर दीजिए अगर आपका ऑफलाइन दिख रहा है तो। यहाँ एयरटेल है तो मैं एयरटेल में कर दूंगा, और फिर एयरटेल करने के बाद फोर जी पे आऊँगा, तो थोड़ा सा वो प्रोसेस में टाइम लगता है। तो अगर आपका ऑफलाइन आ रहा है, यहाँ पे Jio four G voice online है, उसके जगह पे ऑफलाइन लिख के आ रहा है, तो आप उसके लिए ये कर सकते हैं और आपका इसे फिर से ऑनलाइन शो करने लगेगा। मैं आज पूरा दिन ट्राई किया आखिर क्या करूँ क्या करूँ, सिम निकाल के फिर से लगाया दोबारा, फिर मैंने ऐप को इंस्टॉल किया, कुछ नहीं हो रहा था। तो फिर मैंने ट्राई किया और वो काम कर गया। तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो आप इसको ट्राई कर सकते हो। फिलहाल अब यहाँ से अगर मैं कॉल करता हूँ तो आप कॉल कर सकते हैं यहाँ से, और देखते हैं कॉल लगती है कि नहीं। वैसे भी पाँच छः बार लगाने के बाद ही कॉल लग रहा है, और मैंने कॉल कर दिया है, कॉल लग जाएगी। तो अगर मैं इस मैं फिर से एक बार कॉल करता हूँ, ट्राई कर रहा हूँ कॉल करने की, वैसे उम्मीद तो किया नहीं जा सकता। कॉल लगाने के बाद एक बार कॉल लग रहा है। खैर अगर एक नंबर दूसरी बार में ही कॉल किया, अच्छा नहीं। तो फ्रेंड्स कॉलिंग का इशू चल रहा है तो वो सबके साथ में हो रहा है, अगर उस, उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, वो तो reliance ही अपना जो भी कर रहा है कर रहा है। तो अगर आपका ये इशू था कि इस फ़ोन में कैसे चलाएं Lenovo k three note में, या फिर ऐसे फ़ोन हो जिसमें फोर जी दिया हो, वोल्टी सपोर्ट ना हो, तो उसके लिए मैंने बता दिया आप कैसे करोगे। Jio join sorry Jio four G voice, पहले jio ज्वाइन नाम से था, तो Jio four G voice app download करने के बाद आप कॉलिंग इशू जो भी है आपका वो सही हो सकता है, लेकिन जो ये बिजी बताने वाला है वो कभी नहीं सही होगा। आप वो reliance ही सही करेगा तो करेगा, या फिर जो भी कर रहे हैं सामने वाले जो दूसरी टेलीकॉम कंपनियां हैं वो पता नहीं क्यों ऐसा कर रही हैं। तो और ऑफिशियल है गवर्नमेंट का, उसको कुछ करना चाहिए, एक्शन लेना चाहिए इसके खिलाफ। काफ़ी परेशानी अगर थ्री तीन थ्री मंथ्स के लिए अगर फ्री दिया तो हम लोग फ्री भी यूज कर नहीं पा रहे हैं और कुछ फ़ायदा नहीं है फिर इसका। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा या फिर कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट कर सकते हो, और वीडियो अच्छा लगा आपको कुछ हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए।